हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज की क्लास में, यानी कि आज की वीडियो में, हम जानने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो टॉपिक्स क्या है? मतलब एक टॉपिक्स का ये कॉम्बिनेशन है, यूँ कह सकते हैं। Meaning, aims and characteristics of sports training हम जानेंगे क्या-क्या होते हैं। तो इनको समझने से पहले आप सभी को मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जो हमारी नई अपडेट्स आती हैं वो आपको मिल जाएं। उसी के साथ साथ में अगर आपको इस, इस क्लास की यानी कि इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पे जस्ट आपको सर्च करना है मोनू मधुकर या Route2physical education। आप जैसे ही Route2physical education सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पर एक टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा जिसमें ऑलमोस्ट 1400 स्टूडेंट्स हैं, इससे ज़्यादा ही है। तो उसमें आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अलग-अलग एग्ज़ाम्स की अगर आप तैयारी करते हैं तो भी आप हमसे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी अलग-अलग coaching क्लासेस चलती रहती हैं, bped के लिए, mped के लिए, kvs, nvs, dsssb के लिए और बाकी अदर एग्जाम्स के लिए भी। नेट की भी हमारी स्पेसिफिक क्लास चलती for paper 1 and paper 2 की। उसी के साथ साथ में इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जो भी आपके नोट्स मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में जाके आप टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहां पर आपको मिल जाएगी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि स्पोर्ट्स ट्रेनिंग आपका होता क्या है। स्पोर्ट्स ट्रेनिंग आपका किसी भी एक एथलीट को तैयार करने की ऐसी एक प्रिपरेशन, यानी कि अल्टीमेट अगर हम गोल देखें स्पोर्ट्स ट्रेनिंग का, तो किसी भी एक स्पोर्ट्स पर्सन को हायर लेवल तक पहुंचाना ही स्पोर्ट्स ट्रेनिंग का एम है। यानी कि उसकी जो परफॉर्मेंस है उसको इतना पहुंचा दो कि उसका ऑप्टिमम लेवल वो रहे, तो वो चीज़ है। नेक्स्ट इज कि ये एक प्लान और कंट्रोल प्रोसेस होता है, यानी कि इसमें ऐसे नहीं कि आपने कुछ भी कर लिया, कभी भी कर लिया। तो जैसे आपका मंडे टू सैटरडे शेड्यूल जो बनता है, जो आपके कोचेस बनाते हैं, वो एक प्लान्ड शेड्यूल, शेड्यूल रहता है। किसी दिन आपको स्पीड ट्रेनिंग कराई जाती है, किसी दिन स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कराई जाती है, किसी दिन एजिलिटी ट्रेनिंग, किसी दिन आपको प्लायोमेट्रिक्स कराई जाती है, या फिर किसी दिन आपको और भी कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस या फिर स्पेसिफिक मस्कुलर एंड्योरेंस या फिर आपके पर्टिकुलर गेम से रिलेटेड कुछ चीज़ें कराई जाती हैं। तो ये सारी ही आपकी प्लान्ड रहती है, ऐसा नहीं कुछ भी कभी भी करा दिया, सब कुछ प्लान्ड और कंट्रोल रहता है। ये आपको आपके गोल्स को अचीव करने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। साथ में ही एक स्पोर्ट्स पर्सन को उसकी टॉप फॉर्म तक ले जाने में, यानी कि उसको जहाँ उसको पहुँचना है वहाँ तक पहुँचने में एक स्पोर्ट्स ट्रेनिंग का सबसे बड़ा रोल होता है। तो स्पोर्ट्स ट्रेनिंग की अगर हम बात करें तो ये साथ में ही आपकी पेडागोजिकल प्रोसेस है, यानी कि आप यहाँ से ऐसे ही नहीं कि डायरेक्ट आपने बस खाली खेलना सीखा है, यानी कि यहाँ पर लर्निंग जो होती है वो होलसम डेवलपमेंट आपका करती है हर तरीके से। जो आपकी परफॉर्मेंस है उसको हायर लेवल तक बढ़ाने के साथ साथ आपको समाज में भी, यानी कि सोसाइटी में भी एक अच्छा रुतबा भी बनाने में आपको तैयार करती है, ठीक है। साथ में ही coaching की अगर हम बात करें, coaching, तो coaching एक ऐसी चीज़ होती है जो एक स्पेसिफिक टारगेट को अचीव करने के लिए सीक्वेंस मैनर में करी जाती है। तो कोई भी सीक्वेंस, एक्शन, मूवमेंट और आपकी स्पीड, इन सबको इम्प्रूव करने के लिए आपने सुना होगा, आपने कंडीशनिंग करी होगी, तो उसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे कंडीशनिंग क्या होती है, ये चीज़ है। तो coaching जो होती है स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स में वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। coaching ट्रेनिंग आपने सुना होगा। विदाउट coaching आप लाइफ में अचीव तो कर लेंगे, लेकिन जो समय यानी कि जो टाइम है वो आपका जो सेव होना है और जितनी जल्दी आप अचीव करना चाहते हैं वो coaching से या ट्रेनिंग से ही किया जा सकता है। तो स्पोर्ट्स ट्रेनिंग, इसमें आपका coaching का बहुत बड़ा रोल है। एक कोच का जो हाथ रहता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। अब हम बात करते हैं aims and task of sports training. Aims and task of sports training की अगर हम बात करें तो फिजिकली, फिजियोलॉजिकली, साइकोलॉजिकली और हर तरीके से आपको इम्प्रूव करने में, स्पोर्ट्स में अगर आपको हर तरीके से इम्प्रूव करना है आपकी परफॉर्मेंस को, तो ये फिजिकली, फिजियोलॉजिकली और साइकोलॉजिकली तरीके से आपको इम्प्रूव करना पड़ेगा, तब जाके आप किसी एक मेन कंपटीशन के लिए रेडी रहेंगे। और आप कंपटीशन में भाग जब लेते हैं तो आपको हर तरीके से मजबूत रहना पड़ेगा। तो ऑप्टिमम परफॉर्मेंस को अचीव करने के लिए, ठीक है, सिस्टमैटिक इंप्रूवमेंट और परफॉर्मेंस कैपेबिलिटी, इन सबको बढ़ाने के लिए आपको स्पोर्ट्स ट्रेनिंग के जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और प्रिंसिपल हैं इनको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो ये कोच का काम होता है, कोच की ड्यूटी होती है कि एक इन प्रिंसिपल्स को अच्छे से लागू किया जाए। तो आज हम पढ़ने वाले हैं कंडीशनिंग के बारे में, टेक्निकल प्रिपरेशन के बारे में, tactics, टैक्टिकल प्रिपरेशन के बारे में, इंटेलेक्चुअल प्रिपरेशन के बारे में, इन चारों को देखेंगे। तो कंडीशनिंग की जब हम बात करते हैं तो आपने कॉलेजेस में देखी होगी कंडीशनिंग करवाते हैं। वो कंडीशनिंग क्या होती है कि आप कंडीशन हो जाओ, उस माहौल में, बोलते हैं ना कि यहाँ का माहौल, ये कंडीशन ख़राब लग रही है मुझे, कंडीशन मतलब कि आपके शरीर को उस हिसाब से कंडीशन किया जा रहा है कि आप जो गेम खेलने वाले हैं उसमें आप ढल जाएं। जैसे कि लोहे को अगर आप नॉर्मल मोड़ने की कोशिश करेंगे तो नहीं मुड़ेगा, लेकिन उसको अगर आग में गर्म करें कुछ आपके बहुत अमाउंट डिग्री तक, यानी कि बहुत हायर लेवल डिग्री तक अगर आप उसको गर्म करें तो इजीली उसको मोड़ा जा सकता है, तोड़ा जा सकता है जैसे भी उसमें। तो उसी तरीके से आपके शरीर को भी कंडीशन किया जा रहा है ताकि आपको भी जो स्ट्रेस देना है in the form of physical activities, in the form of psychological activities, in the form of stressful activities, चाहे वो आपके कुछ मोटर क्वालिटीज़ हों जैसे कि आपकी स्ट्रेंथ हो, एंड्योरेंस हो, स्पीड हो, फ्लेक्सिबिलिटी हो या कोऑर्डिनेशन एबिलिटीज़ हो, इन सब की इंप्रूवमेंट की जाती है अलग-अलग तरीके से। कुछ आपकी जनरल तौर पे होती हैं यानी कि जिनको हम जनरल बोलते हैं, और कुछ होती हैं स्पेसिफिक, जैसे कि जनरल रनिंग हो गया, ठीक है, जॉगिंग हो गया, ये सब जनरल है, नॉर्मल आपकी एक्सरसाइजेज हो गई, ये जनरल है। लेकिन स्पेसिफिक किसी भी एक गेम की पर्टिकुलर मूवमेंट की एक्सरसाइजेज जो होती हैं वो स्पेसिफिक होती हैं। फिर आपकी कुछ competitive exams की यानी कि कॉम्पिटिटिव एक्सरसाइजेज आ जाती हैं, ठीक है, कॉम्पिटिटिव यानी कि जो आपके कंपटीशन में यूज़ होती हैं वो सारी एक्सरसाइजेज आ जाती हैं, जो आपकी जिस माहौल में पूरा कंपटीशन खेला जाना है वो ही पूरी कंप्लीट आपकी कहलाएंगी कॉम्पिटिटिव एक्सरसाइजेज। तो कुछ आपकी प्री रिक्वेसाइट यानी कि जो पहले से ही रिक्वायर्ड चीज़ें हैं, जैसे कि आपकी ये सारी चीज़ें हैं, स्पीड, स्ट्रेंथ, ये सारी चीज़ें, तभी तो आप किसी भी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर पाएंगे। अपने किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन की अगर परफॉर्मेंस को ऑप्टिमम लेवल तक बढ़ाना है तो ये सारी जितनी भी आपकी प्री रिक्वेसाइट यानी कि आपकी A B C, speed, agility, balance, coordination, strength, speed और आपका रिएक्शन टाइम, ये सारे आपके जितने भी हैं, ये प्लस में आपका cardiovascular endurance, strength endurance, muscular endurance, ये सारे ही चीज़ें इंप्रूव करने के लिए बहुत ज़्यादा आपका स्पोर्ट्स ट्रेनिंग का रोल होता है। अब हम बात करते हैं आपका टेक्निकल प्रिपरेशन, यानी कि अब technique आपकी जो आगे जाके स्किल में कन्वर्ट हो जाती है, कोई भी परफॉर्म करता नहीं है तो इसकी स्किल बहुत अच्छी है, तो वो एक पर्टिकुलर technique होती है, उसी में शार्पनेस लेके आना, वही आपकी स्किल भी बन जाती है किसी भी, वो धीरे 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 इंप्रूव होती है। तो किसी भी स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए स्किल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और स्किल को सीखने के लिए technique की बहुत ज़रूरत होती है। तो technique जब आपको आ जाएगी तो धीरे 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 over the period of time वो आपकी स्किल में कन्वर्ट हो जाएगी, यानी कि आपको उसको ऐसे बोलेंगे कि ये बहुत स्किल्ड पर्सन है। स्किल्ड मतलब क्यों बोल रहे हैं, एक्सपीरियंस्ड है, उसको आंख बंद करके भी अगर वो चीज़ बोलने हुए करने के लिए तो वो इजीली परफॉर्म कर देगा। उसके बाद में आपकी हायर यानी कि जो हायर लेवल ऑफ स्किल है विल बी, मतलब higher will be the performance. जितनी ज़्यादा आपकी हाई परफॉर्मेंस होगी उतनी ज़्यादा आपकी, यानी कि स्किल जितनी अच्छी होगी उतनी ज़्यादा आपकी परफॉर्मेंस भी हाई होगी। तो इसका मतलब ये है कि परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए technique की और स्किल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, और स्किल में मास्टरी के लिए टाइम की ज़रूरत होती है। तो जितने जितने टाइम बाद करते जाएंगे और under the guidance of any coach, तो वो आपकी मूवमेंट्स को देखेंगे अच्छे से कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये वो। तो complete technical mastery also ensure the economical application of motor abilities, जो आपके एफर्ट्स को और एनर्जी को बचाने का काम करती है। इसीलिए technique कराई जाती है, क्योंकि ये आपके एफर्ट को भी बचाती है और एनर्जी को भी बचाती है। नेक्स्ट इज आपका टैक्टिकल प्रिपरेशन। टैक्टिकल प्रिपरेशन में क्या बात आ गई आपकी, जितनी भी आपकी इंटेलिजेंस, क्रिएटिव एप्लीकेशन दौरान आपके गेम्स के दौरान, तो इसमें दो चीज आती हैं, एक आपका strategy, ठीक है, strategy के साथ साथ में एक आपकी आती है tactics. ये दोनों अलग अलग चीज है। strategy गेम से बहुत पहले प्री प्लान्ड होती है, वो आपकी strategy होती है, और ड्यूरिंग या इंस्टेंट कोई चीज होती है वो आपका tactics होती है। तो ये एग्जाम में बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे, tactics से। तो tactics का अगर हम बात करें तो आपको हर चीज़ का ध्यान रखना है, यानी कि कंपटीशन में जो रूल्स रेगुलेशन है उनके अंडर ही आपको अलग क्रिएटिव एप्लीकेशन दिखाना है कि इधर, अ, डोज दे के इधर बॉल पास कर दी तुरंत, या फिर हम थोड़ा सा अब चेंज करेंगे। तो जो आप देखते हैं कि गोला बना के जो जितने भी प्लेयर्स हैं आपस में कुछ बातें कर रहे होते हैं, वो बातें कुछ नहीं होती, वो आप, उनकी टैक्टिकल प्रिपरेशन चल रही होती है, यानी कि टैक्टिकल्स उनकी वहाँ पर वो tactics बना रहे होते हैं अपनी strategy जो उन्होंने बनाई थी वो मान लो फेल हो गई, मान लो कि उन्होंने strategy बनाई थी कुछ, लेकिन यहाँ पर दो तीन से आगे चल रही है टीम, तीन गोल ज़्यादा मार रखे हैं अगली टीम ने, तो अब ये जो दो टीम, दो जिनने दो गोल मार रखे वो तीन गोल या चार गोल कैसे मारे, उसके लिए वो tactics बनाएंगे अभी। मतलब कि tactics इंस्टेंट होती है, जब strategy फेल हो गई तो tactics काम आ रही है। तो tactics एक इंटेलिजेंट और क्रिएटिव एप्लीकेशन है। साथ में ही अगर हम बात करें तो जितनी ज़्यादा अच्छी strategy रहेगी और अगर वो मान लो फेल हो गई तो tactics का बहुत बड़ा रोल है। तो tactics भी इतनी ही इंपॉर्टेंट है एक स्पोर्ट्स में, यानी कि आप कोई एक technique है वो काम नहीं आ रही है तो अब आपको strategy काम नहीं आ रही है, यानी कि अब tactics काम आएगी। तो tactics बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी स्पोर्ट्स गेम में। तो अब अगर हम देखें next is intellectual preparation. Intellectual preparation की अगर हम बात करें, sports person done through the imparting scientific knowledge of theory ऑफ स्पोर्ट्स ट्रेनिंग। तो अब इसमें स्टडी ऑफ मॉडर्न लिटरेचर, जितने भी आपकी नई नई चीज़ें आ रही हैं, modern training means methods and also modern techniques. खाली पुरानी पुरानी ज़माने के बन के कुछ फ़ायदा नहीं है, नई चीज़ें जो आ रही हैं उनको भी अडेप्ट करना है। यानी कि आप इंटेलेक्चुअली कितने शार्प हैं, जो आपकी नई रिसर्च हो रही है उनके बेस पे, जो साइंटिफिक आपकी ट्रेनिंग हो रही है उनके बेस पे एक पॉजिटिव एटीट्यूड लेके चलना स्पोर्ट्स की तरफ। एक स्पोर्ट्स पर्सन को ये भी बताना है कि ये चीज़ें भी चल रही हैं या इस तरीके से ये चीज़ें होती हैं, तो वो आपका इंटेलेक्चुअल प्रिपरेशन है। नेक्स्ट इज आपका कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्पोर्ट्स ट्रेनिंग की बात करें तो सबसे पहली चीज़ आती है आपका individual sports performance in a particular sports. तो अगर हम ट्रेनिंग की बात करें तो the training schedules are the sports specific and in each sports each training unit, training unit की जब हम बात कर रहे हैं तो आपका ये सेशन की बात करें, आपको पता है सेशन, सेशन होता है आपका दिन में एक, एक सेशन हो सकता है, दो सेशन हो सकते हैं या तीन सेशन हो सकते हैं। तो ट्रेनिंग यूनिट आपकी सेशन होते हैं। बहुत सारे सेशन को मिला दोगे तो आपका एक बन जाएगा मीजो साइकिल, बहुत सारे मीजो साइकिल को बना, मिल, मिला दोगे तो आपका फिर एक बन जाएगा मैक्रो साइकिल। तो मीजो से नीचे भी एक चीज़ होती है जिसको हम बोलते हैं micro cycle, micro, micro, meso और मैक्रो, ये तीन साइकिल्स होती हैं। और सबसे छोटी जो साइकिल जिसको हम बोल सकते हैं ट्रेनिंग यूनिट, वो आपका सेशन प्लान होता है। एक दिन में आपने कितना किया, हफ्ते में कितना किया, महीने में कितना किया, साल में कितना किया, तो ये आपका है माइक्रो, मीजो और मैक्रो। तो ये तीन चीज़ें, इन सभी में आपका स्पोर्ट्स की अगर हम बात करें तो देखिए हर, हर किसी इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए हर चीज़ की ज़रूरत होती है कि एक इंसान रहता है उसको अलग तरीके से किस तरीके से ट्रेन करना है, उसका पोटेंशियल क्या है, उस सभी को जान के। तो अभी अगर हम बात करें आगे तो जैसे स्पोर्ट्स ट्रेनिंग की अगर हम बात करें, इंडिविजुअल प्रोसेस है, यानी कि देखो जो मैं अभी पीछे पॉइंट बता रहा था ना, वो ये है कि डिफर इन एज, किसी की एज अगर कम है ज़्यादा है तो उससे भी फर्क पड़ता है, ट्रेनिंग एज अलग होता है, ट्रेनिंग करते हुए उसको कितना टाइम हो गया है वो चीज़ है। दूसरी एक आपके स्टेट ऑफ हेल्थ, यानी कि, कि कोई कितना बीमार है कि नहीं है, किसका कितना ज़्यादा अच्छी रिकवरी होती है, लोड टेकिंग कैपेबिलिटी भी हर इंसान की अलग होती है, हर इंसान के अंदर अलग-अलग फाइबर होते हैं, उसके अंदर टाइप वन मसल फाइबर ज़्यादा है या टाइप टू मसल फाइबर ज़्यादा है, इन सब चीज़ों से फ़र्क पड़ेगा। पेस ऑफ रिकवरी की भी बात करते हैं, किसी इंसान की रिकवर बहुत जल्दी हो जाती है मसल, किसी में बहुत लेट होती है। टाइप्स Of constitution and nerves. अगर हम इसकी बात करें तो किसी में स्टिमुलस बहुत अच्छे से काम करता है, रिएक्टिव एबिलिटी बहुत अच्छी होती है, किसी में नहीं होती। यानी कि कोई इंसान बहुत अच्छा एजाइल होता है, एजिलिटी बहुत अच्छी होती है, ठीक है, प्लायोमेट्रिक्स बहुत अच्छे से परफॉर्म कर सकता है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है बहुत बार कि प्लायोमेट्रिक्स किसके लिए इम्प्रूव, किस परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए होता है, या फिर किस मोटर एबिलिटी को परफॉर्म अच्छे से बेटर कर पाते हैं अगर प्लायोमेट्रिक कर रहे हैं, या फिर प्लायोमेट्रिक एक्सरसाइजेस किस चीज़ को बढ़ाता है, तो वो आपका बढ़ाता है एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ को, एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ को। ये एग्जाम, एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। तो ये चीज़ है। तो स्पोर्ट्स ट्रेनिंग हर किसी इंडिविजुअल के हिसाब से अलग होती है, किसका क्या हेल्थ स्टेट है, किसकी कितना लोड कोई ले सकता है, कितनी जल्दी वो रिकवर कर रहा है, उस हिसाब से। ऐसा नहीं है कोच एक साथ दौड़ाओ, एक साथ कराओ, सब कुछ कराओ, ये ठीक है, एक समय तक ठीक है, लेकिन जब हायर लेवल पे जाना है तो सब कुछ अलग है। नीरज चोपड़ा के अगर हम बात करें तो अभी गोल्ड मेडल लेके आए ओलंपिक्स में, उनका डाइटिशियन अलग है, ठीक है, उनका अगर हम बात करें कोच अलग है, ठीक है, उसके बाद में उनके स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कंडीशनिंग कोच अलग हैं, उसके बाद में और उनके फिजियोथेरेपिस्ट अलग हैं, उनके साइकोलॉजिस्ट अलग हैं। एक कोच के, एक मतलब पर्सन के ऊपर पाँच से दस लोगों का हाथ होता है, तब जाके उसकी परफॉर्मेंस बढ़ती है। तो ये एक पर्सन की बात करी, तो जब एक इतने ओलंपिक लेवल की बात आ जाती है तो चीज़ें बदल जाती हैं, उसी हिसाब से ये चीज़ें पढ़ रहे हैं हम। Sports training in is a systematic and planned. तो ऐसा नहीं है, मैंने सबसे पहले बताई थी कि ये कोई ऐसा नहीं है कुछ भी करा दिया, अगर हायर लेवल पे पहुंचाना है तो सिस्टमैटिक तरीके से चलना पड़ेगा और कुछ भी कभी भी नहीं कराना है, ये चीज़ है। उसके बाद में आती है आपकी स्पोर्ट्स ट्रेनिंग इज साइंटिफिक. अब नई नई चीज़ें नई नई निकल के आती है, जैसे रिसर्च की बात करें तो पहले आपको नी रोटेशन करते थे, नी रोटेशन, जबकि नी रोटेशन जैसे नी में कोई आपकी मूवमेंट ही नहीं है, क्योंकि अगर हम नी की बात करें तो नी हमारा क्या है, हिंज जॉइंट है, ये आपका हिंज जॉइंट है। हिंज जॉइंट मतलब वो एक फ्लैक्स हो सकता है, एक एक्सटेंड हो सकता है, तो ये चीज़ है। लेकिन उसमें आप रोटेशन करने की कोशिश करेंगे तो कैसे कर पाएंगे, पॉसिबल ही नहीं है। तो नई रिसर्च आई, चीज़ें देखी, मूवमेंट नहीं है उस हिसाब की। शोल्डर श्रग्स करते हैं लोग वक्त देखा है, ऐसे पूरा रोटेशन करते हैं, जो कि बहुत गलत मूवमेंट है, क्योंकि हमारे जो ट्रेपेजियस है वो मसल इस तरीके से ऊपर नीचे, बस डायरेक्ट इन इस इसको इस तरीके से परफॉर्म किया जाना चाहिए, ऊपर नीचे, यानी कि एलिवेशन और डिप्रेशन करोगे तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि हाँ इस तरीके से ये चीज़ें हैं। तो एलिवेशन मतलब किसी भी चीज़ को एलिवेट कर देना, डिप्रेशन मतलब उसको थोड़ा सा नीचे दबा देना या फिर नीचे की तरफ लेके आना। तो एलिवेशन और डिप्रेशन ये मूवमेंट होती है शोल्डर श्रग्स की, ना कि रोटेशन जो डंबल उठा के या फिर रोड के साथ करते हैं, तो ये गलत है। तो ये चीज़ें कैसे पता चलती हैं हमें? रिसर्च होती रहती है, नई नई रिसर्च होती रहती है। तो जितने भी आपकी नई रिसर्च होगी तो जो पुराने मेथड्स हैं वो आउटडेटेड हो जाएँगे। तो आउटडेटेड को ही बहुत से कोचेज कराते रहते हैं, कराते रहते हैं ये तो इस तरीके से, जो कि अब नया कॉन्सेप्ट आ जाता है उसको हमें अडेप्ट करना है, ठीक है। तो यही है हमारा साइंटिफिक, और साइंटिफिक के हिसाब से ही करते, इसीलिए कहते हैं कि 10 साल पीछे चल रहा है इंडिया एथलेटिक्स में, ले देखे देखो, क्योंकि एथलेटिक्स में जो परफॉर्मेंस आज हमारी है इंडिया की, वो यूएसए की 10 साल पहले थी। तो जब उनके मीन्स मेथड्स पुराने हो जाते हैं उसको अब अडॉप्ट करते हैं। तो ये चीज़ थी हमारी। नेक्स्ट है आपका sports training calls for the higher degree of self confidence and part of sports person. अगर हम इसकी बात करें तो देखिए, स्पोर्ट्स पर्सन को सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए कोच का बहुत बड़ा रोल है। उसको खाली स्पून फीडिंग नहीं करना है, यानी कि आप कोच हैं सब कुछ दे दे रहे हैं, आपको लीडर की तरह एक्ट करना है, कोच को एक लीडर की तरह एक्ट करना है, कोच को सिर्फ गाइड करना है, असिस्ट करना है, जहां वो गलती कर रहा है उसको वो करना है। लेकिन ऐसा नहीं कि हर तरीके से, हर तरीके से, हर तरीके से उसको मतलब कि स्पून फीडिंग करनी, स्पून फीडिंग नहीं करनी। तो एक कोच का ये बहुत बड़ा रोल है असिस्ट करने में, और कंप्लीट मतलब सपोर्ट देने में फर्क होता है। असिस्ट करो लेकिन कंप्लीट सपोर्ट नहीं देना है किसी भी तरीके से। सेल्फ डिपेंडेंट होने दो उस स्टूडेंट को या उस एक ट्रेनी को, तभी जाके वो चीज़ों को अच्छे से समझ पाएगा, तभी जाके वो परफॉर्म कर पाएगा। Sports training is an educational process. Educational process की जब हम बात करते हैं तो इसमें ऑल राउंड पर्सनैलिटी देखना, आप किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन को उठा के देख लेना, उसका जो डेवलपमेंट है वो मेंटली, फिजिकली, सोशली हर तरीके से अलग डेवलप रहता है। मैं छोटे-मोटे डिस्ट्रिक्ट लेवल के स्टूडेंट्स की बात नहीं कर रहा हूँ या स्पोर्ट्स पर्सन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के एथलीट जो है उनका देखना, उनका कपड़े पहनने का ढंग अलग होगा, चलने का ढंग, बात करने का ढंग अलग होगा, ठीक है, सब चीज़ उनकी अलग ही झलकेगी। नीरज चोपड़ा को ही आप देख लो, क्या चीज़ की कमी है, ओलंपिक में गोल्ड मेडल ऐसे नहीं आता है, उनके अंदर सारी चीज़ ही होगी, सारी ही चीज़ें, यानी कि डेडिकेशन, डिसिप्लिन, डायरेक्शन, ठीक है, और डिटर्मिनेशन, और साथ में ही आपको ये सारी जब चीज़ें होती हैं तब जाके, यानी कि रेगुलरिटी, सिंसियरिटी, ये सारी चीज़ें, hard work, positive attitude towards life and sports, तब ही जाके एक स्पोर्ट्स पर्सन इतना ज़्यादा मतलब कि मेडलिस्ट बनता है। ऐसे नहीं एक ही चीज़ में खाली स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स पर खेलता है वो बहुत अच्छा है, हर तरीके से तभी जाके जीतता है वो, हर तरीके से। तो होलसम डेवलपमेंट, लेजर टाइम का भी, यानी कि रिक्रिएशनल टाइम का भी उसको ध्यान रखना चाहिए कि लाइफ में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें इमोशनली या फिर मेंटली स्ट्रेसफुल को रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। जैसे कि हम सिंगिंग कर लें, गाने सुन लें, डांस कर लें, म्यूज़िक सुन लें, मूवी देख लें, या फिर कहीं अच्छे जगह पे घूमने, सैर सपाटे पे निकल जाए, तो हम क्या है बहुत अच्छा लेज़र टाइम स्पेंड कर रहे हैं, या फिर बहुत अच्छे से अपने माइंड को रिलैक्स कर रहे हैं, योगा कर रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें मदद करती है। तो ये कुछ स्पोर्ट्स ट्रेनिंग के आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे जिनको मैंने डिस्कस किया। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके और शेयर करके बताना। बाकी कोई कमी अगर वीडियो में लगी हो तो तो वो भी कमेंट करके बताना। We will try to improve it और इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी telegram के चैनल पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप मुझे ज़रूर बताना कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस पे चाहिए। Until we meet stay fit and stay healthy ध्यान रखो अपना, सभी जितने भी हो, और फिजिकली फिट रहो मेंटली भी हेल्दी रहो। Thank you so much.